अगर आप दुकान करना चाहते हैं, पैसा थोड़े बहुत है और सोच रहे हैं कि मैं कौन सा दुकान करूं, गांव में रहूं, शहर में जाऊं, क्या दुकान करूं, समझ नहीं आ रहा है। मैं आपको कुछ कहना चाहता हूं, बताना चाहता हूं, ध्यान से सुनिए मेरी बात को। अगर आपके पास पचास हजार रुपए हैं, एक लाख रुपए हैं, पांच लाख रुपए हैं, दस लाख रुपए हैं, जितना रकम है, देखो मुझे नहीं पता कि आपके पास कितना रुपया है, लेकिन अगर आप एक दुकान करना चाहते हो, एक ऐसा दुकान जिसमें चिंता उतना ना हो, है ना, दुकान में माल खराब ना हो, ग्राहक उसका बारह महीना ठंडी गर्मी बरसात मतलब आता रहे, है ना, ऐसा कौन सा काम है, कौन सा दुकान मैं करूं, है ना, किस जगह पे करूं, ये सब बहुत कुछ मैटर करता है। तो इसके बारे में मैं आज आपको बहुत विस्तार से समझा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि एक गरीब इंसान है, उसके बाद उसके पास थोड़े बहुत पैसे हैं, तो वो यही सोचता है कि मैं इसको कहाँ इन्वेस्ट करूं, क्या दुकान खोलूं, मतलब कहाँ लगाऊं। इन्वेस्ट का नाम सुनकर के तो उसको घबराहट होती है कि भाई इन्वेस्ट का मतलब कि कहीं आ, किसी ऐसे कंपनी में पैसे को इन्वेस्ट करना, फिर वो ट्रिपल होगा डबल होगा। मैं वो सब नहीं बताने वाला, मैं आपको एक देहाती शुद्ध भाषा में बता रहा हूं कि दुकान, समझ रहे होंगे, दुकान है ना, जो मार्केट लगता है, दुकान लगता है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो कौन सा दुकान आपके लिए बेटर रहेगा और कौन सा दुकान आपको करना चाहिए, मैं इसी के बारे में आज आपको बता रहा हूं। ठीक है, अगर मेरे चैनल्स पे, जी हाँ, अगर मेरे चैनल्स पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, है ना, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियोस को एक लाइक कर दीजिएगा। लाइक मैं आपको कह रहा हूं, लाइक करते हैं ना, उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अंत में अपना राय दीजिएगा मुझे कि क्या मैं जो कह रहा हूं ये बातें आपको फिट बैठती है, क्या आप ऐसा सोचते हैं? अगर सोचते हैं तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। देखिए, हर इंसान सामान बना नहीं सकता, कंपनी सामान बनाती है, ये आपको भी पता है। हर इंसान सामान नहीं बनाता। हम कंपनी में जाकर के जॉब करते हैं, दस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार रुपए सैलरी मिलती है, वहां पे जाके उसी प्रोडक्ट को हम बनाते हैं, लेकिन वो अपने घर पे नहीं बना सकते क्योंकि उस कंपनी में इन्वेस्ट हुआ है, उस कंपनी का परमिशन मिला है, उस कंपनी में करोड़ों रुपए का खर्चा हुआ है। इतना रुपए हमारे पास नहीं है कि कोई एक प्रोडक्ट हम उसको बना सकें। अब आप कहेंगे बहुत सारे लोग हैं जो अपने घर से शुरुआत करते हैं, ठीक है, अगर आप उतना इंटेलिजेंट हैं, मतलब समझदार हैं, तो आप उसको कर सकते हैं, लेकिन उतना ज्यादा समझदार नहीं है, आपको लगता है कि नहीं यार मैं तो कुछ बना ही नहीं सकता, या फिर इसमें तो बहुत बड़ा रिस्क है, ये मैं कैसे कर सकता हूं। मैंने काफी दिन पहले एक वीडियोस बनाया था कि माचिस का, आप लोग देखे भी होंगे शायद, उस माचिस में मैंने बोला था अगर एक माचिस पे एक माचिस पे अगर 20 पैसे का भी प्रॉफिट हो रहा है, एक माचिस पे 20 पैसे का भी प्रॉफिट हो रहा है, तो ये बिजनेस करना आपके लिए बेहतर रहेगा। कैसे करना है, जैसे मान लो दुकान वाला है, वो एक रुपए में एक माचिस देता है, है ना, उसको खरीदारी अस्सी पचासी पैसे पड़ती है। मैंने यही बताया था, अस्सी पचासी पैसे में एक माचिस उसको खरीदारी पड़ती है और वो ला करके फुटकर में एक रुपए में बेचता है, यानी कि उसको पंद्रह पैसे बीस पैसे एक माचिस पे उसको प्रॉफिट होता है।
ठीक है। लेकिन जो दुकानदार बेच रहा है वो भी कहीं ना कहीं से लाता है, ठीक है, जहां से उसको पचासी पैसे मिलती है। लेकिन जो पचासी पैसे में दे रहा है उस व्यक्ति को भी कहीं ना कहीं से लाना पड़ता है, जिसको होलसेलर कहते हैं। तो वो या तो किसी कंपनी का डीलरशिप लिया होगा, या किसी से फ्रेंचाइजी लिया होगा, या फिर मतलब कंपनी से कांटेक्ट किया होगा, है ना। यही सिस्टम होता है। कंपनी से आता है डीलर लोगों के पास, उसके बाद से आता है उसके होलसेलर लोगों के पास, उसके बाद जाता है रिटेलर लोगों के पास। तो अगर वही माचिस आपको किसी भी तरीके से, चाहे होलसेलर से चाहे कंपनी से थ्रू, मतलब डायरेक्ट कंपनी तो कस्टमर को देती नहीं है, हालांकि कोई ना कोई डीलर ही होते हैं। तो अगर वो माचिस एक रुपए का है, अगर वो पचास पचपन पैसे का आपको मिल रहा है, चाहे वो डीलर से चाहे वो होलसेलर से, पचास पैसे पैसे या पचपन पैसे का यदि आपको मिल रहा है तो आप उसको ला करके सत्तर पैसे में दे सकते हैं उस व्यक्ति को जो पचासी पैसे में खरीद रहा है। नहीं समझे आप इस बात को ना फिर से पीछे जा करके देख सकते हैं जो मैंने आपको अभी बताया। यानी कि पचास पैसे में पचपन पैसे में आप उसको खरीद करके सत्तर पचहत्तर पैसे में आप उसको बेच सकते हैं। यानी कि एक माचिस के पीछे आपको बीस पैसा बनना चाहिए, समझ गए, बीस पैसा। अब इस तरीके से आप बहुत सारे माचिस पैसे हैं ना, पचास हजार, एक लाख रुपए, दस हजार रुपए, जितना रुपए हैं आप क्या कर सकते हैं उतना रुपए का माचिस उठा करके छोटे छोटे दुकान पे जो नुक्कड़ चौराहों पे रहते हैं, दुकान करके गुमती में या फिर किसी छोटी कमरे में, है ना, गलियों में, ऐसे ऐसे दुकानों पे ला करके आप दे सकते हैं। सौ पीस, दो सौ पीस, पांच सौ पीस, हजार पीस, जितना डिमांड। देखो माचिस एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बारह महीने चलता है, हर घर में उसकी जरूरत है, है ना, हर लोग उसका उपयोग करते हैं। आप कहेंगे लाइटर है, लाइटर कितना भी आ जाए फिर भी माचिस का उपयोग होता ही होता है। अगरबत्ती जलाने के लिए मंदिरों में, मैं कहां कहां नाम लूं यार, हर जगह जो है ना उसका उपयोग होता है। और ये हर रोज होता है, बारह महीने होता है, दिन और रात दोनों वक्त होता है, ठीक है। तो एक ऐसा प्रोडक्ट मैं आपको बता रहा हूं जो हल्का है, जो खराब नहीं होगा। आप उसको अपने घर में रख रख सकते हैं या फिर किसी ऐसे गोडाउन बना सकते हैं जहां पे थोड़ा सा मतलब ठीक ठाक रहे। अब बहुत से लोग हैं डरते हैं, कहते हैं अरे आग लग गई तो। आप ये सोचो, आप घर में खाना बनाते हो, आग लग गई तो, जब आप उसको सेफ्टी नहीं रखोगे किसी भी चीज का तो वो तो नुकसान तो होगा ही होगा। लेकिन इतना भी डरने वाली बात नहीं है, आखिर कहीं ना कहीं रखा ही जाता है। दुकानों में माचिस क्या नहीं रखा जाता है, कहाँ नहीं रखा जाता है। तो समझने वाली बात होती है, इतना डरने की जरूरत नहीं है। अब कहेंगे इसके लिए परमिशन चाहिए, इसके लिए लाइसेंस चाहिए। मैं कहता हूं जब आप कर शुरुआत कर रहे हो उस समय आपको कुछ नहीं है, कोई चिंता नहीं है, आप करो उसको। जब आपका कारोबार आपको लग रहा है ट्रकों से ट्रकों मेरा माल आ रहा है, तो आप जीएसटी ले लो, आप उसका जो भी लगता है ले लो। लेकिन शुरुआत कर रहे हो दस हजार, बीस हजार, पचास हजार रुपए से, तो आप अपने घर से इस काम को शुरुआत कर सकते हो। और हर लोगों के पास, हर दुकानों के पास, छोटे से छोटे दुकानों के पास जा जा करके सप्लाई कर सकते हो। एक बार जब उनको पता लग जाएगा ना कि आप पचहत्तर पैसे में देते हो, जब वो होलसेलर से पचासी पैसे में खरीदते हैं तो वो आपसे ही लेंगे। बाकी सारा सामान वहां से लेके आएंगे, लेकिन माचिस नहीं लाएंगे, क्योंकि माचिस में कमाई नहीं होती है।
बस दस पैसे, बीस पैसे, पंद्रह पैसे ऐसे करके कमाई होती है। जब आप उसको पचहत्तर पैसे में दोगे तो वो रिटेलर जो है, जो फुटकर में दे रहा है, वो क्या करेगा, उसको पच्चीस पैसे, तीस पैसे की बेनिफिट मिलेगी। पच्चीस पैसे की भी बेनिफिट मिलेगी तो उसको फायदा होगा, है ना। दस पैसे के लिए, पांच पैसे के लिए लोग माल छोड़ देते हैं, आपको पता है ना, क्योंकि वो ज्यादा ज्यादा और वही बीस पैसा, बीस पैसा, बीस पैसा ऐसे करके अगर आपने सैकड़ों दुकान मतलब बांध लिए हैं, सैकड़ों दुकान से कांटेक्ट हो गया है, मैं क्या बताऊं आपका कई हजार माचिस रोज सेल हो जाएगा। अब सोचो हजार रुपए कमाना आपके लिए क्या इतना कठिन है, इतना मतलब मुसीबत वाली बात है? नहीं। इसमें आपने क्या किया, इसमें आपने लगाया दिमाग कि मुझे माचिस सबसे सस्ता कहाँ मिलेगा, ये पता लगाया किसी ऐसे डीलरशिप लोगों से या फिर ऐसे फैक्ट्री के नियर अबाउट जहां पे भी मिले। मुझे नहीं मालूम कि आप मुझे कहां से देख रहे हैं, कमेंट करके बताना कि आप किस एरिया से देख रहे हैं, मैं आपको लोकेशन भी कुछ बता सकता हूं, ठीक है। सर्च करके कमेंट कीजिएगा कि आप कहां से देख रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस बात को सुन करके, अच्छा लग रहा है कि हाँ यार एक हल्का प्रोडक्ट है, मैं इसको कर सकता हूं, बाइक पे कर सकते हैं, साइकिल पे कर सकते हैं, जो भी साधन है आपके पास उस साधन से आप इसको कर सकते हैं, है ना। अब बहुत से लोग हैं जो इस आइडिया को सुन करके करेंगे भी, मुझे ये भी पता है, और बहुत से लोग हल्के में लेकर के छोड़ देंगे, अरे यार इसमें क्या रखा है। नहीं, बेरोजगार देखो यार, किसी के यहाँ जाकर के नौकरी करोगे तीन सौ रुपये चार सौ रुपये दिहाड़ी मिलती है। आप अगर थोड़ा सा माइंड लगाओगे तो अपना काम करोगे, अपना काम मतलब कि खुद के मालिक रहोगे, किसी के यहाँ गुलामी नहीं करना, किसी के यहाँ नौकरी नहीं करना। अपना माल उठाया, जितना रुपया है उतना रुपये का ला करके सेल किया, आराम से दो घंटे में करो, पांच घंटे में करो, आठ घंटे में करो, मर्जी आपकी है। चाहो तो ना करो, कोई डांटने वाला नहीं होगा, कोई भगाने वाला नहीं होगा। एक बार जब आपका दुकानों से कांटेक्ट हो जाएगा, फिर दुकान वाले आपका इंतजार करेंगे, फोन करेंगे, आपको ऑर्डर देंगे कि मुझे इतना ये प्रोडक्ट चाहिए। आपको पता है कि आप कहाँ से लाते हो, ये सब आपको पता रहता है, ठीक है। और ये सब बातें शेयर करने वाली नहीं होती है, आपको एक देखो कुछ सीक्रेट बातें होती हैं जो आपको पता होता है। आप वहां से माल उठाओ और वो ला करके लोगों को दो, ठीक है, ये आपको पता है। और कमाते रहो, हरदम कमाते रहो, बारह महीना कमाते रहो। और रही बात दुकान की, तो मैं दुकान कह रहा था, तो इस चीज का आप दुकान के रूप में अपने घर से इसको स्टार्ट कर सकते हो, घर से। वैसे दुकान की अगर बात आई कि कौन सा दुकान करें इसको छोड़ करके, मैं आपको कहना चाहता हूं जो घरेलू सामान होते हैं ना, जैसे घर मकान में लगते हैं, दरवाजा, कुंडी, बाथरूम का सीट, लोहे का ये मतलब घरेलू आइटम है ना, वो सब का दुकान आप करोगे तो वो भी बारह महीना चलता है। और एक बार उसमें लिखो, उसमें पूंजी लगती है, पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख रुपए हैं, कम से कम पांच लाख रुपया है तब जाके वो स्टार्ट होगा, वो बात है। और जो मैं ये बिजनेस बता रहा हूं ये दस हजार है, बीस हजार है, पचास हजार है, जितना है उतना से आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो घरेलू आइटम जो है वो बारह महीना चलता है। घरेलू आइटम में क्या क्या आता है, दरवाजा आ सकता है, उसका कुंडी आ सकता है, बाथरूम का सीट आ सकता है, इस तरीके से बहुत सारे आइटम है यार, कील है, तार है, बहुत सारे आइटम। जब आप जाओगे ना दुकानों पे देखोगे यार, हार्डवेयर जिसको कहते हैं, हार्डवेयर का दुकान लोग करते हैं, उस दुकान पे जाकर के देखोगे तो सारे के सारे आइटम घरेलू होते हैं, जो घर में लगता है, मकान में लगता है, वो उस प्रोडक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, उस चीज की दुकान की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होता है। आप देख लो कि आप ये ठीक है या वो ठीक है, क्या करना चाहते हो। देखो यार, जीवन एक बार मिला है, ये जीवन फिर दोबारा मिलेगा नहीं मिलेगा नहीं मालूम, लेकिन अगर मिलना मिला है तो इसमें कुछ करना होगा, कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि आपके आने वाले जो पीढ़ी हैं, आने वाले बच्चे हैं, या फिर जो आपके भविष्य हैं, उनका जीवन आपसे कहीं बेहतर हो। ठीक है, हम बस यही तो चाहिए यार, और क्या चाहिए। तो इसके लिए हमें मेहनत करना होगा, आपको मेहनत करना होगा, और जब तक हम मेहनत नहीं करेंगे तो हमारे लिए कोई और मेहनत नहीं करेगा, हमें ही करना है, अपना फर्ज खुद निभाना है। ठीक है, तो ये सब बातें हैं, शायद आपको मैं जो समझाया समझ में आया, समझ में आया तो कमेंट कीजिएगा, और इसी टॉपिक पे मैं आगे भी business ideas आपको देता रहूंगा, है ना। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं फिर आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुशी बांटते रहिए। जय हिंद।